दोस्तो क्या किसी के पास इतना पैसा हो सकता है कि विना किसी जरूरत की चीजों को करोड़ में खरीदे जैसे करोड़ो रुपे की पैंटिंग खरीदना तो कई लोग अपनी रहिसी दिखाने के लिए अपने फोन में ही डाइमेंड लगवाते हैं तो कई लोग बड़े बड़े घर बनवाते हैं दोस्तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे दुनिया के पाँच ऐसे अरभपती जिन्होंने पैसा खर्च करने की सारी हज़े पार कर दूँ तो वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ अगर आपने हमारी यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाग बटम को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करने और साथ में इस घंटी को दबाना ना भूलें बिल गेट्स Microsoft Company के Founder and CEO और दुनिया के दूसरे सबसे अमीर आदमी Bill Gates का नाम तो अपने सुना ही होगा Bill Gates की पूरी प्रॉपर्टी की क्या 12 रब डॉलर की है और ये 8 रब डॉलर एरिजोना की 25 सो एकर जमीन बना चुके हैं अपनी खुद की नई स्मार्ट सिटी बनाने के लिए और इस सिटी को बेलमोंट नाम देने वाले हैं ये सिटी वक्त से बहुत आगे होगी जिसका कमनीकेशन और इंटर्णेट सिस्टम बिल्कुल लेटेश टिकनोलोजी के हिसाब से होगा और यहां तक की इस सिटी की गाड़िया भी सबसे अलग होगी बेलमोंट का कहना है कि 2000 एकड में सिर्फ ऑफिस बिल्डिंग और फैक्टरीज होगी और 500 एकड में स्कूल और बाकी जगहों में घर होगे जेव वेजोस बिल्गेट्स को पचार के बने दुनिया के सबसे अमीर आदमी जो की एमेजॉन जैसी इकॉमर्स कंपनी के फांडर है इनके पास 131 करोड डॉलर्स हैं और इन्होंने 42 अरब डॉलर्स 500 फिट घड़ी बनाने में लगा दिये जो अगले 10,000 साल तक बिनाद के चलेगी ये घड़ी डे एड नाइट सोलर पैनल की मदद से चलेगी जो की दिन में सूरज की रोसनी से चलेगी और रात में चंद्रमा की रोसनी से चलेगी क्लाइप कालमर आयरेण, अल्मूनियंम और निकल का बीजमस करने वाले क्लाइप अस्ट्रेलिया की जानी मानेहसस्ति हैं क्लाइब डेड अरब डॉलर के मालिक हैं और ए 60 करोब डॉलर टाइटेनिक टू सिप को बनाने में लगा चुके हैं क्लाइब टाइटेनिक को दोबारा बनाना चाहते हैं और इस नए टाइटेनिक टू सिप पर सेफटी सिस्टम को नए और बेतर तरीके से बनाय जा रहा है इस सिप को तयार होने की डेट 2016 थी मगर डेट को टाल कर 2018 कर दिया गया लेकिन दोस्तो ये सिप अभी तक तयार नहीं हो पाई है लेकिन दोस्तो अपसोस की बात या है कि अभी तक ना ही बिल गेट्स की स्मार्ट सिठी बनी ना जेव बैजॉस की घड़ी बनी और ना ही प्लाइट की टाइटेनिक टू सिब बनी रिचर्ड ब्रेंसन दोस्तों रिचर्ड एक वर्जन कंपनी के मालिक है और आप यहां जानकर बेहत हैरान होने वाले हैं कि रिचर्ड अपने सौफ को पूरा करने के लिए ये एक बार एरो प्लेन में एर होस्टर्स बनके चले गए थे और उस प्लेन में बैठे सभी लोग इन्हें देख के बेहत हैरान हो गए थे रिचर्ड अपने इस सौफ को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने पैरों के बालों को भी वेक्सिन्स कराए थे दोस्तो मैं आपको बता दू रिचर्ड ब्रेंसन की कुल संफत्ती साड़े पांच बिल्यंड डॉलर की है लेंड साइविंग दोस्तो इस आदमी के सौफ के बारे में जानके आप बेहत हैरान होने वाले हैं क्योंकि इसके सौफ बेहत अजीब है लेंड साइविंग एक ज्वलरी सौफ के ओनर है और दोस्तो इस सौफ में जो टॉलेट्स लगी है वो सोने की है जी हां दोस्तो सोने की टॉलेट्स और दोस्तो हैरानी की बात या है कि इस गोल्डेन टॉलेट को लैंसाइब इनके कस्टमर भी यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तो ये थी पाच ऐसे रापती जिनोंने पैसा खर्ष करने की सारी हदे पार कर दी दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सेर जरूर करना और फ्यूचर में आने वाली और अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो प्लाइब किस्टो के लिए लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले